नशे की बढ़ते परकोप ने एक और घर के चिराक को बुझाया कपाली सड़क तुर्गटना में सद्दाम नामक लड़के की हुई मौत जब शेतपूर से सटे कपाली छेतर के पॉलेस ओपी के थिक पीछे पॉलेथीन ग्राउंड के नस्दीक आज एक तेज रफ़तार स्प्लेंडर बाइक ने एक घर के दिवार में जाकर टकर मार दी इस टकर में बाइक पर सवार तीन यूवक बुरी तरह चोटिल हो गए जिसमें मिलत नगर के रहने वाले 25 वर्षी साजित अंसारी उर्फ सद्दाम की मौत हो गई है वहीं डेम डूबी के रहने वाले अर्बास अंसारी और इमरान खान गंबी रुख से घाल हुए है जिनके स्थेती अभी नाजुक बताई जा रही है चश्मदीदों का कहना है कि लड़के नशे की हालत में तेज रफ़तार बाइक चला रहे थे तभी अनियंत्रित होकर बाइक दिवार से जाटकराई और वो लोग हाथ से का शिकार हुए अब सवाल यह है कि आखिर कपाली में बढ़ते नशे के परकोफ को प्रशाशन रोकने में असफल क्यों है आज भी इलाके में जोरो शोरो से नशे की सामगरी की खरीद वो फरक्त की जा रही है आए दिन लड़के नशे के हालत में या तो तड़क दुरगटना का शिकार हो रहे हैं या फिर किसी क्राइम को अंजान दे रहे हैं इन सब को रोकने के लिए प्रशाशन को और सख्त होकर नशे के बढ़ते प्रकॉप को रोकने के लिए कठोर कदम उठाने की जरुवत है पुरवासियों को मंगल बाजार के लिए अब नहीं करना होगा मंगलवार का इंतजार क्योंकि अब मांगो के ओल्ड प्रुलिया रोड में खुल चिका है मंगला हाट जहां आपको हर दिन मंगल बाजार के तरसपल मिलेंगे फैक्टरी माइनर रिजेक्शन ब्रांडिट कपड़े वो भी वाजिब दामों में मांगो ओल्ड प्रुलिया रोड चेसु भवन की समीब रोलेक्स टावर के मंगला हाट में आपको मिलेंगे लड़के लड़कियों एवंग छोटे बच्चों के लिए माइनर रिजेक्शन ब्रांडिट कपड़े वो भी सिर्फ 30 रुपे, 50 रुपे, 99 रुपे, 1500 रुपे एवंग 200 रुपे और उसके उपर वाजिब दामों में तो याद रखें अब आपको कम दामों में अच्छे कपड़े खरीदने के लिए मंगल का इंतजार नहीं करना पड़ेगा क्योंकि अब मांगो के ओल्ड तुलिया रोड में खुल चिका है मंगला हाट एकदम वाजिब दाम